हाई फेम्स मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट राकेश वर्मा फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट करें और शेयर करना न भोलें तो दोस्तों तो आज का टॉपिक है हमारा कच्छा 10 के भावतिक के चैप्टर 2 का मानो नेत्र इस वीडियो में दोस्तों हम लोग सीखेंगे मानो नेत्र के जितने भी रोग होते हैं उनके निवारण होते हैं कारण क्या होते हैं मानो नेत्र के कितने पाड होते है सबका अध्यन करेंगे तो दोस्तों let's start the video मानो नेत की रचना कैमरी की रचना से बहुत कुछ मिलती है या परकृत का मानो शरीर में दिया हुआ परकाशिक यंत्र है नेत्र गोलक क्या होता है दोस्तों आँख लगभग गोल होती है तता आँख गोले को आँख के गोले को नेत्र गोलक कहा जाता है श्वैद पटल क्या होता है या आँख की कठोर कोलेजन तन तुम्हें बाहफरत होती है जो आँख को शुरक्छायों आकार परदान करने का कारी करती है कार्निय क्या होता दोस्तों या स्वैत पडल का पारदर्शी प्रिश्ट भाग होता चूप्रकास को अपवर्तित करके रेटीन पर पहुंचाता तो आप भीगर में भी देख शकते हैं नेत्र दांके ज्मै आखके कार्निया भाग को धान किया जाता है दोस्तों जान किया जाता है आख के कार्णिया को जान किया जाता है पलक क्या होता है या कार्णिया को यांत्रिक योंग राशानिक छत से बचाती है तथा रेटीना की तीवर परकास से सुरक्षा परदान करने का कार्य करती है कोरोईड क्या होता है इसमें रुधिर नलकाय होती है जो रेटिना को रुधिर प्रदान करती हैं तथा या काली वर्ड़क को इशकाओं से डखी होती हैं या आँख में परकाश के प्रावर्तन को रोखती हैं तो आप फिगर पर भी आप देख शकते हैं नेत लेंस क्या होता है या पारदर्सी लचेला अभियोत्ता लेंस है जो जिलेटिन जैसे पारदर्सक पदार से बना हुआ तथा मुलायम होता है या परकाश को रेटीना पर केंद्रित करने का कारी करता है आईरिश क्या होता है या वरित्ती पेशी शिकूर्णी तता पहलने वाला डायफराम है जिसमें आँख को रंग परदान करने वाले वरड़क पाये जाते हैं या आँख में परवेश करने वाले परकाश की मात्रा को नियंतरित करने का कारी करता है पुतली की बारे जानते हैं दोस्तो आइरिश में एक छिदर होता है जिससे परकाश परवेश करता है इसे पुतली कहा जाता है या छिदर अंधियरे में स्वता फैल जाता है और तेज रोशनी के समय स्वता ही सिकुड जाता है रेटीना क्या होता है इसमें परकास गराही छड यों संक कोशकाएं पाई जाती हैं संक कोशकाएं रंगों की पहचान में सहायक होती हैं छड कोशकाएं अधेरे में देखने में सहायता प्रदान करती हैं इसको दोस्त आप नोट भी कर सकते हैं आँख में वस्त का परतविम रेटीना पर बनता है जो वास्तविक तथा उल्टा होता है लेकिन अनभव के आधार पर हमें सीधा दिखाई देता है जली द्रव क्या होता है दोस्तों या कार्णिया तथा नेत लेंस के बीच भरा हुआ पारदर्शी द्रव होता है जिसे शामान निभाशा में आशू भी कह सकते हैं इसका परदांग 1.337 होता है आशू मुख रूप से शोडियम क्लॉराइट के बने होते हैं जो लेक्रमल गरंद से शरावित होते हैं किस्षे दोस्तों लेक्रमल गरंद से ब्रव क्या होता है या लेंस तथा रेटीना के बीच भरा हुआ पारदर्शी द्रव होता है इसका प समंजन चमता की बात करते हैं दोस्तों वस्त चाहें दूर हो या निकट हो हमें अश्पष्ट दिखाई देती है यह कार आंक के लेंश के द्वारा फोकस दूरी को बदल कर किया जाता है या परिवर्तन शीलरी पेश्यों के तनाव के घटने तथा बढ़ने के कारण होता है आक की आचमता समंजन चमता कहलाती है निकट की वस्त को देखने की समंजन चमता पचीश सेंटीमीटर होती है और दूर की वस्त को देखने की समंजन चमता अनंत होती है निकट द्रिश्दोस क्या होता है दोस्तों इसको मायोपिया के नाम से भी जाना जाता है इस रोक्ष के गर्शिति ब्यक्ति को नजदीक की वस्त को देख लेता है लेकिन दूर इसस्थितवस्त को नहीं देख पाता ह। कारण क्या होता है? लेंज की गुलाई गढ़ जाना, लेंज की फोकसदूरी घटना लेंज की छमता का बढ़ा। इस पर अगरण वस्त का परत्मरेटिन पर ना बनकर रेटीना के आगे बन जाता है निकट द्रिश्ट के रोग कर निवारण क्या होता है निकट द्रिश्ट के निवारण के लिए उप्यूक फोकसदूरी के आउतर लेंश का परियोग किया जाता है दोस्तों निवारण के लिए किसका आउतर लेंश का इस रोग से गर् लेंज की गुलाई का कम हो जाना लेंज की फोकस दूरी का बढ़ना और लेंज की छमतागा घटना इस रोग में निकट की वस्त का प्रत्विम रेटीना के फीछे बनता है बहुत में पड़ें दोस्त इसको नोड़ भी कर सकते हैं आप रोका निवारण कैसे करते हैं दूर द उस्त के कारण आंग की सामंज स्छامता घड़ जाती है या समात हो जाती है जिसके कारण ग्यक्ति ना तो दूर की वस्त और न निकट की वस्त देख पाता है तो क्या कहलाता है जरा द्रिश्टिक दोस्त दोस्तों इस रोग का निवारण कैसे किया जाता है इस रोग के निवारण के लिए दूइफोक्षी लेंस उभयातल लेंस या बाइफोकल लेंस का उप्योग किया जाता है जिससे इस रोग का निवारण आशानी से किया जा सकता है आप इन्युक्ता क्या होता है दोस्तों इसको सोते हैं चिल देखवाता है है लोड़ में ज़रा कुछ का ययुक्त का सब्सक्राइब करता है चादा सिक सब्सक्राइब कभी-कभी अधिक आयों के कुछ व्यक्तियों के नेत्र का क्रिष्टलिये लेंस दुधिया तता दुधला हो जाता है इसी स्थित को मोतिया बिंद कहते हैं इसके कारण नेत्र की दृष्ट में कमी या पूर उठी दृष्ट इच्छे हो जाते हैं दोस्तों ये था भौति का दूसरा चेप्टर और इसी तरह समापत होता अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें